भाई लोग आप सभी को मेरी तरफ से हैपी दिवाली आप सभी का दिन सुब जाए तो भाई लोग आज के इस वीडियो में हम सिंगाम अगेन और बुल बुलिया थ्री मुवी के एडवांस बुकिंग के बारे में बात करेंगे तो चलिए सुरुवात करते हैं देखते रहेगा पूरा वीडियो भाई लोग अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो कि इस चैनल पे आपको इसी तरीके से बॉली बुट से रिलेटिड वीडियो देखने को मिलते रह कान देखने को मिले हैं तो भाई लोग सबसे पहले में बताना चाहूंगा सिंगा मगेन का जो बजट है 350 करोड़ से 775 करोड़ों के बीच में बनाके तयार किया गया है बित पर्मोटेड तो चलिए बाइब बात कर लेते हैं कि सिंगा मगेन मूवी का अभी तक कितना इंडिया बोकिंग दो कडोर एक लाग रुपेगा किया है तो भाई लोग इसी तरीके से और इंडिया ग्रोस क्रेक्षा आट कडोर 45 लाग रुपेगा हूं चुका है और सिंगा मगेन मूवी ने विदेशों से 9 करोड 23 लाग रुपेगा एडवांस बुकिंग किया है तो भाई लोग मुवी को रिलीज होने में सिर्फ एक दिनों का समय बाकी है तो भाई लोग आपके गौर्डिंग इस मुवी का ओपनिंग डेज रहेगा कितने कड़ो कर आएगा आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं तो चलिए भाई लोग अब बात कर लेते हैं बूल बुल या त्री मुवी के बारे में बूल बुल या त्री मुवी को अनिस बजमी के डिरेक्शन में बनाया गया है जिसमें हमें स्टारिंग कास्ट के साथ कार्थी कारियन, विदावालन, मादुरी दिख्चित और त्रिप्री डेमरी देखने को मिले हैं तो भाई लोग मैं एक बात क करना चाता हूं कि बूल बुल या मुवी का जो बजट है 150 क्रोड में बनाके तयार किया गया है बित परमोटेड बूल बुल बुल या त्री मुवी अपने फर्स डे इंडिया बुकिंग तीन कड़ो 64 लाग रुपे का एडबांस बुकिंग किया है वही अपने थर्ड डे इंडिया बुकिंग एक करो 92 लाग रुपे का किया है तो भाई लोग इसी तरीके से ओल इंडिया ग्रोस कलेक्शन 7 क्रोड का हो चुका है बूल बुल बुल या त्री मुवी ने विदेशों से 5 क्रोड पचास लाग रुपे का एडवांस बुकिंग किया है बूल बुल बुल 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 या मोवी को दोनों को गड़ा कॉंपेटििशन करने को मिला है भाइलोग बुल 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 या त्री मोवी और सिंगर मगण मोवी ने से आप सबसे पहले वास्ड़ करने वालेotte हैं बता सकते हैं तो चलिए वीडियों करते हैं यह यह पर बिडियो अच् चैनल को सस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें जब तक लिए मिलते हैं अगली वीडियो में धन्यवाद